अस्सलामु अलैकुम। Volleyball के दूसरे लेक्चर में खुश आमदीद। Welcome to the second lecture of volleyball. ये लेक्चर मंदरजा ज़ैल टॉपिक्स पर मुश्तमिल है। William G Morgan.
Volleyball की ईजाद अठारह सौ पचानवे में होलीओक, मैसाचुसेट्स में Young Men's Christian Association YMCA के physical director William G Morgan ने की थी। मॉर्गन ने इसे मिंटनेट का नाम दिया। शुरू में ये ताजिरों के लिए एक इंडोर गेम था, जिन्हें बास्केटबॉल का नया खेल बहुत थका देने वाला लगता था। वजह तस्मिया मैसाचुसेट्स के स्प्रिंगफील्ड कॉलेज के professor doctor Alfred Thompson Halstead ने खेल की वाली की नौइयत को नोट किया और Volleyball का नाम तजवीज़ किया। इब्तदाई कवानीन मॉर्गन ने लिखे थे, जो Young Men's Christian Association of North America अठारह सौ सत्तानवे की एथलेटिक लीग की ऑफिशियल हैंडबुक के पहले एडिशन में छापे गए थे। 1900 में Volleyball को कनाडा और जापान में मुतारिफ़ कराया गया। इब्तिदा में ये खेल बैडमिंटन के कोर्ट में खेला जाता था। 1912 में Volleyball के अपने कोर्ट की लंबाई अठारह अशारिया दो आठ मीटर और चौड़ाई दस अशारिया छः छः मीटर मुकर्रर हुई। 1910 में Volleyball को यूरोप में मुतारिफ़ कराया गया। 1916 में YMCA और National Collegiate Athletic Association NCAA ने मुश्तरका तौर पर कवायद जारी किए थे। 1917 में नेट की ऊंचाई दो अशारिया चार चार मीटर मुकर्रर हुई। 1918 में फैसला किया गया कि खेल तीन सेट पर मुश्तमिल होगा और हर सेट में पंद्रह पॉइंट होंगे। खिलाड़ियों की तादाद भी छः मुकर्रर किया गया। 1921 में कोर्ट के दरमियान सेंटर लाइन को मुतारिफ़ कराया गया। 1922 में अमेरिका और कनाडा के दरमियान Volleyball का पहला बैनुल अक़वामी मैच खेला गया। 1922 में एक टीम का गेंद को नेट के ऊपर जाने से पहले ज़्यादा से ज़्यादा तीन बार टच करने का फैसला हुआ।
1928 में Volleyball को पहली बार ओलंपिक खेलों में एक मुजाहरे के खेल के तौर पर शामिल किया गया। यूनाइटेड स्टेट्स Volleyball एसोसिएशन USVBA 1928 में कायम की गई थी और इसे अमेरिका में कानून साजी और गवर्निंग बॉडी के तौर पर तस्लीम किया गया था। उन्नीस सौ सैंतालीस में इंटरनेशनल Volleyball फेडरेशन FIVB की बुनियाद रखी गई। FIVB के ज़ेर एहतमाम मर्दों के आलमी मुकाबले उन्नीस सौ उनचास में और मर्दों और औरतों दोनों के मुकाबले उन्नीस सौ बावन में मुनक़िद हुए। उन्नीस सौ बावन में एशियन Volleyball कन्फेडरेशन यानी AVC कायम हुआ। इसका हेडक्वार्टर चाइना में है। उन्नीस सौ अट्ठावन में Volleyball को एशियन गेम्स में शामिल किया गया। उन्नीस सौ चौंसठ में Volleyball को ओलंपिक गेम्स में एक मुकम्मल तमगे के खेल के तौर पर शामिल किया गया। उन्नीस सौ चौहत्तर में ख़वातीन की पहली Volleyball वर्ल्ड चैंपियनशिप का इनेकाद हुआ। उन्नीस सौ छियासी में मर्दों की पहली Volleyball वर्ल्ड चैंपियनशिप का इनेकाद हुआ। उन्नीस सौ छियानवे में बीच Volleyball को पहली बार ओलंपिक गेम्स में शामिल किया गया। 2020 में टोक्यो, जापान में समर ओलंपिक में Volleyball को शामिल किया गया।
Thanks for watching. Volleyball के दूसरे लेक्चर्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है।